हामणा रेलवे स्टेशन भारत के व्यस्तम रेलवे स्टेशनों में से एक है और अपनी अनन्य वास्तुकला और समरुद इतिहास के लिए भी जाना जाता है लेकिन जो कारण इस स्टेशन को विशिष्ट बनाती है वह है इसकी दिवारों को सुशोबित करती दो विशाल दिवार घडिया एक गड़ी स्टेशन के अंदर और दूसरी बाहर है दोनों ही यात्रियों के लिए एक महत्वपूर उद्देश्य की पूर्ती करती है इस चहल पहल वाले स्टेशन के दिल के रूप में धर्कने वाली में ये दो बड़ी दिवार घडिया कोलकाता की इस स्टेशन के सबसे प्रतिश्टित स्थलों में से एक बड़ी दिवार घड़ी है जिसे यात्री अकसर रेफरेंस पॉइंट के रूप में उपयोग करते हैं आईये स्टेशन के अंदर की घड़ी पर करीब से नजर डाले ये एक सफेग बैक ग्राउप पर बोल्ड काले नमबरों के साथ एक विशाल डबल फेस वाली गोलाकार घड़ी है घड़ी के डायल का आकार चार फीट है घड़ी को रणनीतिक रूप से स्टेशन के बीच में रखा गया है जिससे यात्री स्टेशन के किसी भी हिस्से से समय की जाच कर सकते हैं चलिए अब बाहर चलते हैं और दूसरी घड़ी देखते हैं यह घड़ी भी उतनी ही प्रभावशाली है यह 6 फीट की डायल वाली एक विशाल गोलाकार घड़ी है यह दो मुही घड़ी एक हुगली रिवर फेस पर और दूसरी हाबडा बस्टैन फेस पर बोल्ड नमबरो और बड़ी सुई वाली विसाल का एक घड़ी दूर से दुखाई वेती हैं इस घड़ी का यंत्र इंजीनिरिंग की एक प्रभावशाली इपलब दी है अब यह घड़ी इलेक्ट्र मेकेनिकल रूप से नियंतरित एक मोटर द्वारा संचालित होता है जो गियर और पूली क की एक शोखला को गुमाता हुआ घड़ी को चलाता है हावणा रेलवे स्टेशन पर ये दो घड़िया कोलकाता की रेलवे विरासत का प्रतिक बन गई है